हो जब पुलिस कर्मी पर कैदी ही भारी पड़ जाए। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. आपराधिक घटनाएं लगातार बढ़ती ही जा रही हैं, जहां एक तरफ अपराधियों का मनोबल बढ़ता जा रहा है और पुलिस का इकबाल खत्म होता जा रहा है। लेकिन हम आपको एक ऐसी खबर बताने वाले हैं जो लोगों को चौंका देगी। बारह पुलिसकर्मी थे और उन बारह पुलिसकर्मी पर तीन अपराधी भारी पड़ गए। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिरकार पूरा माजरा क्या है, तो चलिए हम आपको इस खबर में पूरा माजरा बताते हैं। उत्तर प्रदेश के झांसी में बारह पुलिसकर्मियों पर तीन कैदी भारी पड़ गए। पुलिस अभिरक्षक में रेलवे कोर्ट में पेशी पर लगाए गए शातिर चकमा देकर फरार हो गए। सूचना मिलने पर आला अफसरों में हड़कंप मच गया। एसएसपी के अलावा जीआरपी, आरपीएफ अफसर मौके पर पहुंचकर सीसीटीवी कैमरे के फुटेज खंगालने में लग गए, लेकिन कोई सुराग हाथ न लगा। जीआरपी ने राजपुर करेरा शिवपुरी के ब्रिजेंद्र उर्फ हजरत, खिमरिया सागर निवासी गया प्रसाद और रेशम मिल ग्वालियर निवासी शैलेंद्र के अलावा चार और अपराधियों को ट्रेन में चोरी के इल्जाम में जेल भेजा था। मंगलवार सुबह सातों को रेलवे कोर्ट में पेशी के लिए पुलिस वैन से स्टेशन लाया गया। पेशी के बाद ब्रिजेंद्र, गया प्रसाद और शैलेंद्र को पुलिस ने वैन में भेज दिया, जबकि बाकी चार आरोपी को कोर्ट में पेशी करना था। इस बीच ये तीनों वैन में तैनात पुलिस वाले को चकमा देकर फरार हो गए। खबर मिलते ही जीआरपी और आरपीएफ रेलवे सर्कुलेटिंग एरिया में इनकी खोज की, लेकिन उनका कोई पता नहीं चला। इसके बाद अधिकारियों को इसकी सूचना दी गई। एसएसपी राजेश एस मौके पर पहुंचे। जिले के सीमा सील कर सभी थानों की तलाशी अभियान चलाने का आदेश दे दिया। चार दरोगा, छह प्रधान आरक्षी और दो सिपाही इन बंदियों को पेशी करने लेकर आए थे। एसएसपी ने सभी पर एक्शन करने को कहा है। रेलवे कोर्ट के सात अपराधियों को पेशी पर लाने के लिए पुलिस लाइन से चार दरोगा, छह प्रधान आरक्षी के अलावा दो सिपाही तैनात किए गए थे। बताया गया है कि ब्रिजेंद्र, गया प्रसाद और शैलेंद्र की पेशी के बाद सभी पुलिस वैन में सवार कर दिए गए थे, लेकिन अपराधियों की सुरक्षा में तैनात पुलिसकर्मी की लापरवाही के चलते तीन अपराधी मौका देखकर फरार हो गए। सभी आराम से पैदल निकल गए, यात्रियों के बीच में खो गए। इधर जब पुलिस को जानकारी हुई तो वो अपने जीआरपी और आरपीएफ की मदद से खोजबीन में जुट गए, लेकिन उनका कोई कुछ पता नहीं लगा पाया। रेलवे स्टेशन के बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे में दो आरोपित को पैदल पुलिया नंबर नौ रोड की तरफ जाते हुए देखा गया। इसके अलावा ज्यादा जानकारी पुलिस को नहीं मिल सकी। वहीं रेलवे एरिया से लगे प्लेटफॉर्म पर सख्त सुरक्षा व्यवस्था के बीच पेशी पर आए बदमाशों के भागने के बाद जीआरपी अफसरों ने अपने मोबाइल को बंद कर लिया। तो जहां एक तरफ पुलिस को चकमा देकर ये तीन अपराधी फरार हो गए, कोर्ट में पेशी करने के लिए तेरह पुलिसकर्मी इन्हें लेकर गए थे और ये तेरह पुलिसकर्मियों को चकमा देकर आम जनता के बीच पैदल चलकर फरार हो गए। सीसीटीवी फुटेज खंगालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उसमें कोई पुख्ता सबूत मिल नहीं पा रहा है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.